आज देखते हैं कौन सी important news और editorial आया है उसको discuss करेंगे अच्छे वे से अब सबसे पहले जो आपने question का answer देना होता है वो question देखते हैं कि आज का यह economy का question है I hope आप इसको answer दे सकोगे क्योंकि इसका topic भी आज हमने discuss करना है थोड़ा सा newspaper में जो आया हुआ है देखे जो RBA है वो कहते decide कि हमने adopt करनी है an expansionist monetary policy वो monetary policy expansion वाली करना चाहरे है which of the following would it not to do ठीक है वो क्या चीज नहीं करेंगे नीचे में से number one cut and optimize the SLR ठीक है cut और जो cut है वो कर देंगे SLR को number two है यहां पर increase the marginal standing facility rate number three cut the bank rate and repo rate इन में से कौन सी चीज नहीं करेंगे आपके option A, B, C, D ठीक है तो आपने comment section में बताना अच्छे वेसे भई चलो next news की बात करेंगे जो next news की नहीं मतला first news की बात करेंगे GS3 is related है बहुत important है ध्यान से सुनियेगा आपको अच्छी लगेगी news अच्छी लगेगी मतलब के understanding कर देते हैं उसको हाइक कर देते हैं हाइक कर देते हैं उसको हमने यह काफी बार discuss कर चुके अब तो यहां पर आर बी ने भी क्या किया policy rates को यहां पर बिढ़ा दिया है तो मतलब क्या होगा हमारी country में inflation थी मतलब महंगाई हो रखी थी अब policy rate को increase कर दिया मतलब के जो repo rate हो गया या फिर जितनी भी rates है उसको increase कर दिया मैंने आपको बताया था कि अगर फिर भी आपको कभी मतलब आप कहीं से भी economy कर रहे हो कहीं से भी not from me क्यूंकि अभी हमने YouTube पे तो economy एक अच्छे वे से नहीं डाले proper तरीके से तो मैं आपको ये बताना चाता हो अगर कभी भी इसमें confusion आ जाए और exam में कोशन आता है प्रेलम्स में और आपको पूछते हैं कि inflation भर चुकी है कम करनी है तो आपने बोलना है कि हर एक policy rate को increase ही करना है ठीक है चाहे वो कोई भी rate है उसको increase कर दोगे तो जो inflation है वो control में आ जाएगी इतना clear हो गया अब suppose कि repo rate को उन्होंने क्या कर दी यहां पे increase कर दिया मतलब के repo rate वो rate है जहां पे जो banks है वो पैसा लेते कहां से RBA से मतलब जो RBA उसको महंगा पैसा देगा और bank भी आगा महंगा देगे तो जो लोग हैं वो पैसा वो कम लेंगे तो market में अगर कम पैसा आएगा औ और लोगों के हाथ में कम पैसा होगा तो inflation है जो वो control हो सकती है ठीक है तो यह one of the point है inflation को control करने का मैं बार बार यही बोलता होता हूं कि कहीं बार हमें दिमाग में यह बैठ जाता है कि अगर inflation को control करना है तो यही method है नहीं this is one of the method this is not the only method this is one of the method to control the inflation ठीक है there are various other methods also like fiscal policy like administrative measures we are having a lot of methods but this is one of the method और यह अच्छा method है जिसको की जो central bank है वो use करता है ठीक है और central bank इसको यूज कैसे करता है वाया दी अब इसको लिहान से सुनना भई यह I hope आपको समझे में आगा होगा अगर किसी को भी कोई डाउट हुआ comment section में पूछना है अब इस चीज को conduct करने के three from the कहां से RBA से और तीन government of India के लोग होएंगे जो हमारे governor RBA के वो ex official chairman रहते है इनके ठीक है तो इन में जो भी कुछ decide होता है suppose यहां पे इन्होंने decide कि है कि policy rate यहां पे increase करनी है तो कैसे decide हुआ होगा voting से decide होता है ठीक है voting से decide होता है और जो vote पे जो resolution पे ज्यादा vote आए और वो जो चीज है वो आगे conductor हो जाती है लेकिन जो governor है वो chairman रहते हैं उनके पास voting power नहीं है लेकिन उनके पास voting power नहीं है लेकिन उनके पास पावर है किस चीज की कि अगर कहीं पे tie हो जाता है अगर कहीं पे tie हो गया suppose करके चलते हैं कि किसी जगाँ पे tie हो गया कि तीन लोगो है ठीक है so governor मतलब जो chairman है he is having the power of casting vote not the veto power or not the normal voting power right तो ये चीज़ आपने एक अच्छे वे से याद रखनी है यहाँ पे भूलनी नहीं है ठीक है यह होप आपको ये चीज़ समझ में आगी होएगी इसके regarding आप सो मैं एक और question पूछता हूँ जो बच्चों ने अभी मेरे से economy की है ठीक है recent time में कुछ 2-3 महीने पीछे या फिर अभी जो recent batch खतम हुआ है तो different different institutes में तो मैं आप से यह पूछना जाता हूँ कि मैंने आपको बताया था जो MPC है वो किसी कमेटि की recommendation थे आई थी वो कमेटि का नाम के है ठीक है तो कमेटि का नाम आप आपने comment section में बताने comment section में जरूर बताया करो उसमें engagement increase होती है मतलब सच में बताऊँ तो engagement बहुत increase होती है उससे और जो video है वो काफी मतलब आप माणगे चलो काफी दूर तक चली आती है अधरवाइस तो हुई अपना एक पता क्या है इस चीज में ना हिंदू अनेलिसिज में कॉम्पिटिशन बहुत ज्यादा पुराने लोग है जो साथ साथ आठाठ साल से वो अनेलिसिज कर रहे हैं चाहे वो सही है गलत है बहुत बढ़ी है या फिर उपर है तो हमें एड़ पार भी अगर आना है तो कमेंट किये किजी और शेयर कीजेगी अब नमबर टू जो यहां पे हमारी न्यूज आ रही है यह हम काफी दिनों से न्यूज डिसकस कर रहे हैं कि भई मैंने आपको पहली पताया है चाइना की दुखती रग गए भई ता तो चाइना तो बहुत ही जादा मतलब एक गबराट फील करता है उसको प्रॉब्लम क्रेट हो जाती है ताइवान के नाम से अब यहां पे तो विजिट हो गई ठीक है विजिट की बाद में अब उसने क्या किया अभी हम सस्पेंड कर दी उसने यूएस के साथ में जो भी ब वो केटिव ठीक है तो ताइवान को तो उसने इस तरह से की या यूएसे के साथ में जो भी बाते चल रही थी वो बंद कर दी तो चाइना तो बिल्कुली यहां पर क्या हो चुका है बोखला सा चुका है पागल सा हो ठोड़ा सा ठीक है चलो नेक्स्ट यह चीज मैं क्यों देखो अब इसके पीछे का बैगराउंड का है कि चाइना इतना जादा प्रॉबलम में क्यों आ गया यह चीज आपने समझनी है यह चीज आपने याद रखनी है यह चीज आपने देखनी है कि एक बार प्रिवेस यह जो वीडियो से कल वाली नी उससे पहले वाली जो दो सीखना चाहिए ताइवान से किस तरहां से हैंडल करना चाहिए चाहिए चाहिना को बहुत अच्छा है उसके पॉइंट्स हम नोट करेंगे ठीक है जहां पर पॉइंट्स आपको नोट करने के लिए मैं बोलता हूँ आप एक बार कर लिया करो अब नेक्स चीज की बात करते है यहां पर जो next news है इंडिया witnessing death of democracy यहां पर protest किया कल Congress जो मतलब opposition उसने protest किया और protest में उन्होंने बोला कि भी जो democracy है वो आप उसको मारते जा रहे हो ठीक है और यह जो protest हुआ था it was against the price rise it was against the unemployment it is against the GST so यहां पर price rise यह बिल्कुल सही है अगर इसके खिलाफ आप प्रोटेस्ट कर रहे हो this is true ठीक है इस पर वो कोई दो रहा ही नहीं है कि भी यह political party वाला सीन हो गया यह हो गया भी प्राइज राइज आपके सामने महगाई हो चुके तो अगर उसके लिए protest किया जा रहा है आप gas lender की बात कर ले चाहे किसी भी चीज की बात कर लो आप चेक करोगे तो आपको पता चलेगा कि भी कितने प्राइज राइज हुए है हाँ whether you belong to you can belong to any ideology you can belong to any party वो आपका एक stance रहता है लेकिन जो सचाई है वो सचाई है भाई number two यहां पर unemployment unemployment is on the peak ठीक है highest unemployment हो चुकी है यह data's है ऐसे मतलब वो नहीं है कि भी हम हवा में यहां पर बोल रहा है बंदा फिर लास्ट में GST भाई इस GST का ना मैं अगर मतलब आप मान के चलो कि government को खुद को नहीं समझ में आए कि भाई GST का बन क्या रहा है चल क्या रहा है program क्या चल रहा है क्योंकि जो slabs है वो multiple कर दी हुई है ठीक है तो वन नेशन वन टेक्स का जो नारा था या फिर वन टेक्स वन नेशन का जो नारा था वो तो कहीं पे पूरा होता नहीं दिखाई दे रहा बहुत ज़्यादा पांच slabs है मतलब पांच slabs मानके चलो के 0% बाली भी है पांच बाली भी है 12, 18, 28 इस तरह से मतलब ठीक है चलो जो भी चल रहा है तो उसके अभी recently क्या किया है GST को और impose कर दिया है उस पे curd पे दहीं पे जो essential चीज़ है वो खाने वाली है हर एक बंदा खाता है उसको फिर यह जो चीज़े है वो इस वज़ा से यहां पर प्रोटेस्ट होता है और यह जो चीज़े है ठीक है मतलब obviously opposition का काम है अपोज कर रहा है और इस तरह से पोज भी करना चाहिए नेक्स्ट जो लेकिन देखो न यह प्रोटेस्ट का एक एक और चीज़ लास्ट में यह प्रोट पार्लेमेंट में आपने बाते करनी थी जो डिसकस करने थी बिल्स पे वो खतम है ठीक है तो यह थोड़ा सोचना चाहिए यह ठीक है आब बाहर करो लेकिन वहां पे कर रहे तो वो तो पार्लेमेंट के स्टेंडर्स को डाउन कर रहा है वो उसकी जो productivity उसको decrease करता जा रहा ह क्योंकि लास्ट के दिनों में दो तिन दिनों में उन्होंने बिल पास कर देने अपने without any kind of discussion फिर हम देखते रहेंगे पहले भी वहां पे अपना काम करो वहां पे भी oppose करो जब आपका time मिला हुआ है लेकिन यहां पे यह वाली चीज़ तो सही है नेक्स चीज़ की बात करत था कि अगर कोई unmarried women है वो up to 24 week old वाली जो pregnancy है उसको terminate नहीं करवा सकती ठीक है तो यहां पे Supreme Court ने बोला this is the violation against the right to bodily autonomy and dignity so अगर कोई married women को आप allow कर सकते हो तो why not unmarried women और married women को abort करवाना ज्यादा easy है क्योंकि उसके साथ family खड़ी होएगी ठीक है उसके साथ family है वो family obviously कोई ऐसा stance रहा होगा ऐसा chance रहा होगा जिसकी वज़े से वो abort करवा जाते है but not in the case of unmarried women ठीक है so unmarried women के लिए भी यह जो चीज है यहां पर I think कि इसको खतम करने की बात की है कि आप इस चीज को bodily autonomy and dignity के बीच में लेकर आओ और unmarried women को भी पहले मैं आपको बता दूए 20 weeks तक हो सकता है लेकिन उसके लिए practitioners यह वो की सलाह लेनी पड़ती है लेकिन अभी up to 24 weeks पूरा flat करती है ठीक है so यह एक news थी और अग को कहीं बार होता है कि मैं background proper बता देता हूं अगर कुछ extra पढ़ना है उसमें time लगेगा तो आपने MTP Act पढ़ लेना ठीक है medical termination of pregnancy Act अगर कुछ नहीं समनी में आगा तो comment section में पूछ लेना next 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 news की बात करेंगे जो next news है वो हमारा editorial है ठीक है और editorial है related to मैंने आपको पहली बत निकाल देता है यहां पर ICT की बात करेंगे ICT में किस किस की बात करेंगे India, China और Taiwan की यहां पर बोला यह गया है कि जो lessons है Taiwan के साथ में stand of चल रहा है उससे कुछ lessons लेने चाहिए India को कैसे कैसे lessons लेने चाहिए देखो अब पहली चीज तो Nancy Pelosi की जो visit है ठीक है Taiwan में despite warnings वो हुई ह ठीक है उन्होंने वहां पर करवाई गया तो वो डरे नहीं है पहली चीज नंबर टू उनको पता था कि इससे USA और चाहिना के जो relations है वो खराब होएंगे नंबर थ्री जो यहां पर Taiwan है उसको पता है कि अगर मैं आज नहीं करूँगा मुझे कल करना पड़ेगा क्योंकि ज यहां पे उन्होंने क्या बोला कि four those of us in India watching the events as they unfold around Taiwan को हमें कुछ valuable चीजे lessons यहां से सिखने चाहिए पहली चीज पहली चीज सीखो भाई stand लेना छोटा सा इलेंड है 23 million people है ठीक है यहां पे इंडिया बहुत powerful है बहुत military भी उनसे ज्यादा strong है हमारी लेकिन हमने stand ने लिया हमा यहां पे उनके साथ meeting कर रहे है ठीक है तो यह चीज यहां पे गलत जो है वो नजर आते है लेकिन यहां पे उन्होंने stand लिया और stand लेने का सबसे पहला पॉंट यहां पे उन्होंने बताया number two यहां पे बोला गया कि जो मतलब एक चीज होते हैं के भी sovereign positions ठीक है हमारी जो sovereign positions उस पे red line अगर वो यहां पे cross कर रहे हैं किसी भी चीज को तो एक ऐसा message जाना चाहिए चाहिए ना को कि वो आगे से कभी इधर वाली side पे देखे भी ना ठीक है अभी यह वाली चीज पे जो government है उसने clarity भी नहीं दी 2020 से हम देख रहे हैं जो LAC पे हो रहा है ना तो line of actual control पे tent पगेरा लगा लिए लेकिन अभी तक हमारी सरकार ने कभी clarity नहीं दी अगर सरकार clarity नहीं देगी तो दूसरे जो उसके friends हैं जो दूसरी countries है चाइना की occupation जो बोलते हैं कि भी चाइना ने occupy कर लिया था थोड़ा सा हमारा part तो वह वाली चीज को अगर आप clear ही नहीं करोगे तो हमें पता कैसे चलेगा लोगों को कैसे पता चलेगा country को कैसे पता चलेगा आपके friends को कैसे पता चलेगा आपके friends को मतलब इंडिया के friends को तो वो आपकी help कैसे करेंगे तो ये message एक चीज भाई आपको एक lesson सिखना चाहिए ताइवान स्टेंडोर से जहां पे उसका कुछ करता है वो उसके sovereign rights के उपर सवाल पैदा होता है वो खुलके बताता है कि भी मेरे साथ चाहिना ये कर रहा है और react भी करता है proper तरीके से अब दूसरी चीज़ why to clear ये चीज़ clear क्यों करनी है अभी मैंने बताया कि अगर आप clear करोगे तो दूसरे जो diplomatically आपके friends है वो आपको support करेंगे then यहां पे और क्या चीज़ है appeasement is bad strategy ठीक है अब यहां पे ना जो होगा देखा जाएगा वाला concept है जे एच डीजे ठीक है जो होगा देखा जाएगा अब मतलब क्या है इसका भई जो देखो ना कि जो blockade है हम अभी economic blockade है उसने कर दिया चाहिना ने है ना कि exercise वह regression का answer देना भी होगा फिर regression से भी देना हम जानते हैं ठीक है वो unwillingness है ना लेकिन इंडिया की case में हमने यह देखा कि कहीं बार कि इंडिया की mistake से हमने क्या देखा कि जो इंडिया की India policy of meeting यहां पे जो PLA है people's liberation army मतलब चाइना की आर्मी है जो वहां पे wallet कर रही है LAC को यहां पे meetings कर रहे हैं यह बंदे ने बोला कि भी आपने जो करना है करो ठीक है हम आपके साथ को meeting meeting नहीं करने वाले हमने पिलोसी को बुलाना है बतला आप बुलाएंगे हम पिलोसी जी को पिलोसी जी आ है और वहां पे उन्होंने blockade कर दे करते कर दे कर दे और ब्लोकट कर दे उनसे meetings कर रहे हैं उनके Chinese leader को host कर रहे हैं ठीक है फिर उसके बाद में हम discuss करें और आगे चले अगर जो second mistake इंडिया ने और की के यूनिलेटरली यूनिलेटरली मतलब क्या है कि जो चाइना की sensitivities है हमें पता है कि चाइना को यहां से नहीं छेड़ना मतलब क्या है ताइवान से अगर मैं ताइवान के साथ में कुछ भी relation मनाऊंगा कोई भी चीज के लिए बात करूंगा तो चाइना बचारत चिड़ जाएगा मैं चाइना को क्यों चिड़ा हूं चाइना तो मेरा भाई है ठीक है तो भी आप यूनिलेटरली कर रहे हो चाइना नहीं आपका सोच रह पता है मतलब क्या है कि भी बहुत खुलके बोलो ना और भी क्वैड है क्या तो चाइना सबी को पता है लेकिन इंडिया नहीं बोल पा रहा है तो ये कुछ चीज है आपकी जो मिस्टेक से उसको ठीकर हो अब फलॉड आर्गुमेंट में क्या क्या है पहली चीज तो यहां यह बोला जारा है कि जो इंडिया है वह चैना के साथ पहें अपने र्लेशन वजाव से निफ जी सिर बढ़ा ठाब यह जरूरोर ने किसको की इंडिया का मतलब ज्यादा पैसे को देने हो ऊटाइए चॉस को बहुत जादा नुक्सान होने वाला है अगर इंडिया इस तरह की चीज़ करेगा छीक है इंडिया को भी होगा नुक्सान के chemicals नहीं आ पाएंगे बहुत सारी ऐसी चीज़े जो वहीं से आती है रेर अर्थ minerals होगे semi reactor chips होगी वह सारी चीज़े लेकिन फिर भी यार कुछ तो stand लेना पड़ेगा अगर हम example लेना ताइवान की ताइवान largest trading partner है and China has an annual trade deficit of round dollar 80 billion to dollar 130 billion with the Taiwan ठीक है फिर उसके बाद भी investment बहुत जारा है लेकिन फिर भी extend लिया so lastly यहां पर चीज़ बोली जो जा रही है कि India for sure should do business with China but not on the China's own terms अपनी टांस पर business करो उसकी टांस पर क्यों business करना है ठीक है तो यह जो चीज़ आपको समने में होगा editorial कि क्या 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 लेसंस क्या क्या चीज़ें सीखनी चाहिए इंडिया को ठीक है चालो नेक्स चीज़ की बात करेंगे sticking to commitments यहां पर sticking to commitments की बात है कि जो पैरिस agreement हो गया ंडिसी हो ठीक है उसके regarding यहां पर लिखा हुआ है 26 27th conference होती है एजिप्ट में को 27 होने वाली है sorry होती नहीं है तो वहां पर जो union cabinet है अभी नमबर में होनी है वो तो environment को protect करने के लिए कितना को contribute करना चाहते हो उसके लिए यहां पर प्रूव कर दिया गया तो जो पैरिस agreement था उसमें यही लिखा हुआ था कि two degrees Celsius से बढ़ने से रोकना है हमने heat को कम रखना है फिर उसके बार में यहां पर जो NDC है इंडिया की first NDC मतलब इंडिया ने commitment दिखाई इंडिया ने बोला कि इतना इतना मैं कुछ कर दूँगा इतनी जो चीज़ें यह commitment कहां पर दिखाई थी पैरी से अगरिमेंट में दिखाई कि मैं भी NDC release कर रहा हूँ कि और यह जो NDC है इसको मैं अचीव करने की कोशिश करूँगा मैं environment को protect करने की बात करूँगा यह nationally determined है मतलब अपनी खुद की determination है आपके ओपर थोपे नहीं जा रहे है आपने खुद बताने है हमारा उसमें पहला target था कि जो GDP की emission intensity है वो 33-35% by 2030 में कम करूँगा अब इसकी एक example देता हूँ I hope आपको समझ में आएगी environment की example है suppose कर लो आपकी GDP है आज की 100 GDP और इस 100 GDP को बनाने के लिए आपको कुछ ना कुछ तो emission करना पड़ता है न वो suppose कर लो आप 100 ही emission करते हो carbon emission 100 करते हो आप वो कहते कि आप GDP चाए 100 ही रखो चाए आप इससे ज्यादा लेकर जाओ लेकिन जो emissions है वो 33-35% को हम क्या कर देंगे कम कर देंगे मतलब कुछ 60 या फिर 65% क्या रह जाएंगे emissions रह जाएंगे इतना करीर हूँ है number one number two number two जो renewable energy की installation है वो 40% renewable energy से हम करेंगे ठीक है जो भी energy हमारी पास आएगी तीसरी चीज कार्बन सिंक ओफ 2.5 to 3 billion tons of CO2 equivalent through forest and tree cover by 2030 ठीक है फिर उसके बाद में जो इंडिया है वो उसका जो high net emission है लेकिन due to due to high population जो per capita emission है वो कम हो जाता है फिर ग्लासगो में जाके हमने यह तीन commitment सो हमारी थी लेकिन दो commitment सो और नहीं हमने की और उसी से हमारा क्या बन गया पंच अमरीत बन गया ठीक है ग्लासगो में अभी meeting होगा था और अभी आपने बताया भी के hosted by whom hosted by UK ठीक है तो पंच अमरीत यहां पे बना और पंच अमरीत express की है यहां पे जो pollution है उसको कम करने की यहां पे बात की है जो development है वो करने की यहां पे बात की है और balancing energy use करने की यहां पे बात की है ठीक है I hope आपको यह article और यह editorial समझ में आया होगा next news की बात करते है extremely important related to GS2 तो क्या हो रहा था कि जो MPs है MPs के उपर भी investigation चल रही थी तो य उन्होंने यहां पे जो wincan ID जो है उन्होंने वो कहते कि मैं चलो पढ़ लूँ प्रिविलिजिस है क्या आपकी उन्होंने बोला जो आपकी privileges है ना वो लिखी हुई है कहां पे कहते हमें नहीं पता कहते आप बता दो आर्टिकल 105 में लिखी हुई है आपको भी पता होना चा क्या है नॉर्मल सेशन कोई होने वाला उसके 40 दिन पहले आप उन बंदों को नहीं पकड़ सकते ठीक है सेशन को दुरान नहीं पकड़ सकते मतलब कोई भी निवेस्टिकेशन एंसी और 40 देज आफ्टर नहीं पकड़ सकते उसका रीजन क्या है कि आपना पारलेमेंट की ज इसको 105 40 डेज वाली सारी चीज़ याद रखो गएर सिविल केस है क्रिमिनिल केस नहीं सो यह जो प्रिविलिज मिलती है सिविल केस में मिलते है नॉट 7 दि क्रिमिनल केस नेक्स नियुस की बात करते हैं यह वही चीज युस वी नॉट लेट चाहिना इसले ताइबन के वह. यह नहीं कि भी ताइवान को आइसलेट होने दे देगा ठीक है फिर उसके बाद में जो इसराइल है उसने स्ट्राइक कर दिया गाजा पे दस लोग वहां पे जो है वो मर चुके है ठीक है हम यहां पे मैप दिखाता हूं मैं आपको कि कौन सा इसराइल का पार्ट है कौन सी क् चीज़ irlies फ्यूंट है इस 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 और अउनली ठीक है यह वाला जो पार्ट हो जाता है इस पार्ट इस्ट वेंक doit जौर्डन रिवर यहां पर आपको डैड़ सी देखने को मिलता है ठीक है तो जॉडर इवन की वेस्ट में तो इसका नाम के है वेस्ट बेंक वेस्ट बेंक में जो लोग है वो पलिस्टाइन लोग रहते हैं यह जाला सारा एरिया होगा इसराइल वाला और कुछ पलिस्टाइन के लोग रहते हैं गाजा स्ट्रिप में और not not the citizens बहुत ज़ादा जो लोग है वो यहां पे जो militant लोग है वो यहां पे रहते हैं वो यहां से attack करते है इसराइल के उपर फिर इसराइल attack करता है यहां पे और इस चीज़ को हम क्या बोलते है Gaza Strip बोलते है ठीक है इतना सब्सक्राइब इसराइल पार्ट यहां पे पलेस्टेंड रहते है यहां पे पलेस्टेंड रहते है Gaza Strip में इस तेल अवीव ठीक है और यह वाला जो एरिया है यह जो इसराइल ने कैप्चर किया था किस से सीरिया से इस इरिया इस नोन आज गोलन हाइट्स ठीक है तो यह चीज़ आपने याद रखने है This is Mediterranean Sea, this is Lebanon, Syria, Jordan Jordan और यह आगया हमारा Egypt ठीक है हमारा ने मतलब यह आगया Egypt clear बात तो यह मैप आपने याद रखना है location के जो question हो बड़े important हो जाते है next चीज़ बात करेंगे next जो news आज हमने discuss करनी है यह हमने जो अभी discuss किया कि भई आर भी अगर rates को hike करते है तो उसका impact क्या पड़ेगा obviously कम पैसे market मेंगे कम पैसे market मेंगे तो inflation control हो सकती है यह एक बड़ा वो हो सकता है दूसरा जो loans है वो महंगे हो जाएंगे ठीक है अगर loans महंगे हो गए तो आज की date में इस किसी बंदे के पास बहुत ठीक है बहुत लोग होएंगे हमारे के इंटर में inequality बहुत जादा है जिसकी वज़ासे हम यह बोच सकते कि कहीं लोगों के पास बहुत जादा पैसा है कहीं लोगों के पास इतना जादा पैसा नहीं है जो middle class families है उनको loan लेना ही पड़ता है अपना घर खरीदने के लिए तो वो जो घर है खरीदने के लिए loan लेना पड़ेगा अगर loan महंगा है तो वो कम loan लेगे और कम घर खरीदेंगे जो home की sales है वो उस पे थोड़ा सा जो hit है वो हो सकती है ठीक है जी तो आज में आज के news paper में तो इतना है राजे तो अगली अपनी वीडियो को इसको पहले share करना like करना और comment करना और अगली वीडियो कल डालते हैं फिर till the time revise your notes take care bye bye